आपका अपना चैनल एस्टाड़ी मैथ नमबर वन पर पुनस्वागत है मैं एक पुना एक नए टॉपिक के साथ हाजी रहें और टॉपिक क्या है चलिए करके आपको दिखाते हैं ता आपको समझ में आए जाएगा कि वो टॉपिक क्या है वो टॉपिक है कि कूण एक क्लास पांच कई टॉपिक है कि कौण किसे कहते हैं और को रिकार के होते हैं बिडियो को यं तक देखिए ताकि आपको जनकारी मिल सकें चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इस चैनल पर पूरे इंडिया की लोगो मैठ सिखाने का यह पूरा जो है यह लक्ष रखा गया ताकि जो है सारे लोगो इसकी जनकारी में से कर चलिए वीडियो स्टर्ट करते हैं कोण किसे कहते हैं कोण किसे कहते हैं इसका एंसर देखिए आपको समझना जाएगा जब दो किरणे एक बिंदू पर मिलती है तो उसके बीच जो जुकाव जो जुकाव बनता है जब दो किरणे एक बिंदू पर मिलती है तो उसके बीच जो जुकाव उत्पन बनता है जुकाव बनता है उसे कोण उसे कोण कहा जाता है यह आपका कोण का अंसर हो गया फिगर इसका देखिए किरण किसे काते हैं यह वीडियो में पहले वीडियो बना चुका है इस प्लेव जब इस चैनल पर आप आईएगा तो इस चैनल में देखिएगा सब सर्च करिएगा कि किरण की से उन्साइब मिल जाएगा किरण पर रेखा पर रेखा पर पहले जो है मैं वीडियो अप्लोड कर चुका हूं यह आपका यहाँ पर बिंदू है यह आपका यह हुआ यह आपका बी हुआ इसका वना किरण किसे बोलते हैं जिसका एक अंत बिंदू हो एक यह अंत बिंदू है तो ओ एक किरण हो गया ओ भी एक किरण हो गया इसके बी जो जुकाओ बना है इसी को कूण कहते हैं ठीक है अग कौन तीन प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के होते हैं पहला इधर लिख देते हैं पहला नियून कौन शमकोन और तीसरा अधिकोन है आगे चौन में और भी में प्रकार हो तेना है और उन्प्रकार के लमड़े शमकोन अधिकोन इसक conception और अधिकोन का एसा होताizar यह फिगर देख लिए यह कॉन का फिगर ऐसे होता है सम कॉन का फिगर ऐसे होता है यह बिल्कु सिधा होता है और अधी कॉन का फिगर ऐसे होता है इस तरीका से तो आप जो है तीनों कॉन का जो मैंने यह पहला का हो जाएगा यह आपका दूसरा का यह आपका तीसरा का इस ब कौन क्या होता है और कौन की इतने परकार के होते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही थेंकिए बेरी मुच्च